Hello learners, welcome back to my YouTube channel and इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे about HIFO method of pricing of material issued. Okay, highest in first out method बोलते हैं इसको अगर हम फुल फॉर्म की बात करें। इससे पहले फीफो मेथड और आपका जो लीफो मेथड है वो मैं आपके साथ डिटेल में डिस्कस कर चुकी हूँ एंड Costaccounting की भी काफ़ी सारी वीडियोस हैं जो मैंने प्लेलिस्ट बनाई हुई है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। प्लस आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाएंगे तो आपको काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस मिलेंगी, ठीक है, जो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है। तो हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है। Highest in first out method, देखो जैसे आप लोगों को पता है हम मटेरियल इशू के प्राइसिंग के मेथड्स की बात कर रहे हैं, ठीक है, और ये one of the cost price methods है, ठीक है। हम लोगों ने पढ़ा था, मैंने आपको जो लास्ट वीडियो है उसमें बताया था कि अलग-अलग टाइप के मेथड्स होते हैं। उसमें तीन मेन कैटेगरी है, कॉस्ट प्राइस की है, मार्केट प्राइस की है, स्टैंडर्ड प्राइस की है। तो जो हीफो है यानी कि highest in first out method, ये कॉस्ट प्राइस मेथड्स में आता है, ठीक है, कि जो भी हम मटेरियल इशू करते हैं उसकी प्राइसिंग कैसे कैसे करते हैं, ठीक है। हीफो हाईएस्ट इन यानी कि जो, अगर मैं आपको पहले बताती हूँ इसके बारे में, हाईएस्ट इन यानी कि जो सबसे हाईएस्ट प्राइस दिखेगा पहले उसको हमने क्या करना है, इशू करना है उस वाले मटेरियल को। देखो in this method materials purchased at the highest price are issued first. जो मटेरियल आपने हाईएस्ट प्राइस पे परचेज किया है पहले उसको इशू किया जाएगा, irrespective of the date of the purchase. क्योंकि आप अगर आपको याद हो लीफो और फीफो में हम डेट देखते थे। फीफो में फर्स्ट इन यानी कि जो पहले आया वो पहले इशू होगा, लीफो में जो लास्ट में आया वो पहले इशू होगा, ठीक है, यही था। लेकिन हाईएस्ट इन फर्स्ट आउट में हम डेट नहीं देखते हैं, हम प्राइस देखते हैं, हाईएस्ट प्राइस देखते हैं। Okay, so after this the material of the next highest price is issued. यानी कि मान लो हमारे पास जो है, हमारे पास स्टोर में थ्री रुपीज़ वाला पड़ा, फोर वाला, फाइव वाला, ठीक है, फाइव रुपीज़ वाला पर, पर यूनिट की मैं बात कर रही हूँ। तो फाइव रुपीज़ पर यूनिट वाली सारी यूनिट्स हमने इशू कर दी। फिर नेक्स्ट हायर प्राइस कौन सा बचा, रुपीज़ फोर वाला, ठीक है। तो यानी कि इस टाइप से This method is based on the principle that the highest price material should be consumed at the earliest. यानी कि जो हाईएस्ट प्राइस वाला मटेरियल है उसको हम पहले कंज्यूम कर लेंगे, ठीक है। तो हीफो मेथड में होता क्या है, जो production absorbs the highest cost of material. क्योंकि देखो हम क्या कर रहे हैं, प्रोडक्शन इशू कर रहे हैं ना, देखो इशू कर रहे हैं तो आगे प्रोडक्शन ही होने वाला है, तो जो हमने हाईएस्ट चार्जेस वाले थे वो तो एब्जॉर्ब कर लिए, तो जो बाद में स्टॉक बचेगा वो लोअर रेट वाला बचेगा, ठीक है।
This method is mainly used in case of cost plus contract और monopoly products as it is helpful in increasing the price of the contract और प्रोडक्ट्स, ठीक है। जब आपने कॉस्ट प्लस यानी कि एक्स्ट्रा करने हो और मोनोपोली प्रोडक्ट्स, मोनोपोली में आप प्रॉफिट सुपर प्रॉफिट वगैरह भी अर्न करते हैं तो तब यूज़फुल होता है, क्योंकि ये हेल्पफुल होता है, क्योंकि इसमें हम क्या कर रहे हैं, हायर प्राइस पे इशू कर रहे हैं मटेरियल को, तो ये प्राइस को बढ़ाता है, चाहे वो कॉन्ट्रैक्ट की बात हो चाहे वो प्रोडक्ट की बात हो, ठीक है। This method is suitable in fluctuating market. Fluctuating market में क्यों सुटेबल है? क्योंकि cost of high price material is recovered first. देखो हमने हाई वाले को पहले फर्स्ट रिकवरी कर लेना है और inventory valuation is kept at lowest, यानी कि जो लास्ट में मटेरियल होता है, क्लोजिंग स्टॉक वगैरह बचता है, वो लोएस्ट प्राइस वाला बचता है, ठीक है। लेकिन अगर मैं जनरली बात करूँ तो ये वाला method has not been adopted widely, जो हीफो मेथड है उसको ज़्यादा अडॉप्ट नहीं किया गया है, ठीक है। तो मेन चीज़ नाम से ही पता चल रही है, हाईएस्ट इन फर्स्ट आउट, जो हाईएस्ट वाला है, हाईएस्ट प्राइस वाला, पहले उसको इशू किया जाएगा, ठीक है। इसके एडवांटेजेस क्या हैं, फिर हम इसका न्यूमेरिकल भी सॉल्व करेंगे। एडवांटेजेस है, एक तो इजी है कैलकुलेट करना, जो आपको हाईएस्ट प्राइस लिख दिखेगा वो आप उस पर इशू कर देंगे। In case of price fluctuating this method is useful, ठीक है। डिसएडवांटेजेस क्या है, the computations become complicated if too many receipts are there. बहुत सारे रिसीट्स हो रही हो ना तो कोई बार कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। और closing stock is not valued at market price, क्योंकि क्लोजिंग स्टॉक तो जो लोएस्ट प्राइस बचेगा उस पर चार्ज होगा, तो क्लोजिंग स्टॉक इज मतलब वैल्यूएशन होगा उसका, चार्ज नहीं कह सकते, वैल्यूएशन होगा क्लोजिंग स्टॉक का, जो क्या होगा, लोएस्ट प्राइस होगा। तो मार्केट प्राइस पे तो हम यहाँ क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यूएशन कर नहीं रहे, तो ये एक इसका डिसएडवांटेज है। ओके, अब मैं आपको एक इसका एग्जाम्पल करवाऊंगी। मैंने लीफो और फीफो मेथड का भी आपको एग्जाम्पल करवाया है। इससे क्या होगा, आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा, क्योंकि आपको थ्योरी के साथ साथ प्रैक्टिकल भी आना चाहिए। ओके, ये पहले मैं आपको करवा रही हूँ, फिर आपने खुद भी इसको कर कर देखना है ताकि आप लोगों की अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। Okay, show the following information in the store ledger regarding a certain material if HIFO system is followed. Store ledger वही अकाउंट बनाना है आपको, आपके दिखाएंगे रिसीट साइड, इशू साइड और बैलेंस साइड। ओके, और आपको हीफो सिस्टम यूज़ करना है। आपको बताया हुआ है क्या क्या, ये आपको डेट ऑफ रिसीट्स बताई हुई है, कितनी यूनिट्स रिसीव हुई है, किस रेट पे हुई है, और ये डेट ऑफ इश्यूज है, ये डेट भी आपको बताई हुई है और कितनी यूनिट्स हैं। और जो इश्यूज का रेट है वो तो आपको खुद किस मेथड के अकॉर्डिंग करना है, हीफो मेथड के अकॉर्डिंग करना है। तो अब हम करते हैं इसको। अब आप सबसे पहले देखिए यहाँ पे 2010 अप्रैल 1 आपको ये देखना है, ये आपके पास बैलेंस था, बैलेंस मतलब ये आपका ओपनिंग बैलेंस हो गया। अब opening balance 450 units at the rate of 2.20, 450 units at the rate of 2.20, amount कितना हो गया मल्टीप्लाई करके 990। अब उसके बाद हमने डेट वाइज चलना होता है, फिर अप्रैल 5 आएगी। आपने परचेज की है यानी कि रिसीट हुई है आपको 500 units at the rate of 2.10, तो आप यहाँ पे शो करेंगे रिसीट साइड में, ठीक है। अब आपके पास बैलेंस क्या बच जाएगा, 450 यूनिट्स तो 2.20 वाली जो ये वाली थी, 500 यूनिट्स 2.10 वाली, ठीक है। ये दोनों हमारे अलग-अलग दिखाएंगे ना, अलग-अलग प्राइजेज है। ये वाला हमारा बैलेंस हो गया अप्रैल 5 का। नेक्स्ट देखिए डेट आएगी अप्रैल, अ, इसके बाद आएगी अप्रैल 10, ठीक है। 5 अप्रैल के बाद क्या डेट आएगी, अप्रैल 10। 400 यूनिट्स इशू किए हैं। अब आता है हमारा यहाँ पे HIFO method. 400 units issue किए हैं, लेकिन किस प्राइस पे करेंगे, that is the main question. तो 2.20 और 2.10 ये वाले दो टाइप के हैं हमारे पास मटेरियल, तो हाईएस्ट कौन सा है, 2.20 वाला। तो आप पहले 400 यूनिट्स 2.20 वाले इशू करेंगे तो आपके पास ये अमाउंट 880 आ जाएगा। अब आप बैलेंस देखिए आपके पास कितना बचा। देखो 450 में से 400 तो आपने यूज़ कर ली 2.20 वाले में से, तो 50 बची at the rate of 2.20, okay. बाकी इसका वही वो तो रह ही गई हमारी 500 units at the rate of 2.10। तो ये वाला टोटल दोनों का बैलेंस है हमारा अप्रैल 10 का। उसके बाद अप्रैल 12 को फिर आपने परचेज की, यानी कि आपको रिसीट हुई 350 units at the rate of 2.40, multiply करने पे हमारे पास 840 आ गया। अब आपके पास 3 टाइप के प्राइजेस हो गए, ये दोनों तो पहले ही थे तो इनको यहाँ पे हमने दोबारा से यूज़ कर लिया और ये वाले भी आ गए, ठीक है। अब ये हमारे पास हो गया। नेक्स्ट देखिए आप, हमने कहाँ तक कर लिया है, हमने कर लिया है अप्रैल 12 तक, यहाँ तक हमने कर लिया है, ठीक है। अब अप्रैल 12 के बाद डेट आएगी अप्रैल 15। अब हमने 200 यूनिट्स क्या कर दिए हैं, इशू किए हैं। अब 200 यूनिट्स किस रेट पे होंगे, पहले आप ये देखिए जो बैलेंस है आपके पास जो बचा था उस पर हाईएस्ट कौन सा इन तीनों में से, हाईएस्ट है 2.40 वाला, ठीक है, जिसमें 350 यूनिट्स है। अब आप 350 में से 200 तो इशू कर ही रहे हैं, बाकी की कितनी बच जाएगी, 50 वाली। देखो ये वाली तो पूरी आ जाएगी यहाँ पे, ये वाली तो पूरी रह रही है हमारे पास, ये वाली भी पूरी रह रही है हमारे पास, इसमें से आपने इशू किए हैं 200 यूनिट्स, ठीक है। तो 200 units at the rate of 2.40, ये तो दोनों एज इट इज़ रह गई, ये 150 at the rate of 2.40, 150 क्यों रही, 350 थी, 200 यूज़ कर ली तो 150 हमारे पास आ गई, ओके।
अब हम बात करेंगे नेक्स्ट डेट की, दैट इज़ अप्रैल 18। अप्रैल 18 में आपने 300 यूनिट्स फिर इशू की। अब देखिए सबसे पहले हाईएस्ट प्राइस 2.40 है, लेकिन 2.40 में हमारे पास ओनली 150 यूनिट्स है, जबकि हमने 300 यूनिट्स इशू करनी है। तो पहले 150 इसके वाली एग्जॉस्ट कर लेंगे जो हमने कर ली। फिर नेक्स्ट हाईएस्ट प्राइस क्या है, 2.20। हमने नेक्स्ट हाईएस्ट प्राइस देखना है ना इसके बाद वाला, तो वो 2.20 है, इसमें से ले लेंगे। अभी भी 300 यूनिट्स पूरी नहीं हुई तो 100 यूनिट्स यहाँ से ले लेंगे, ठीक है। तो 150 प्लस 50 प्लस 100, 300 यूनिट्स इशू हो गई। अब आप बैलेंस मेन है, बैलेंस में आप ये देखिए ये वाली तो हमारी ख़त्म ही हो गई, कौन सी, ये वाली ख़त्म हो गई हमारी, ठीक है। ये वाली 50 वाली 2.20 वाली ख़त्म हो गई। 2.10 वाली में से हमने 100 यूज़ कर ली तो 400 बच गई at the rate of 2.10, that is 840। Okay, अब उसके बाद अप्रैल 20 को फिर आपने 300 units at the rate 2.25 आपने परचेज़ की तो आपको वो रिसीव हुई यहाँ पर, ठीक है। अब आपके पास कितनी हो गई, 400 यूनिट्स हो गई 2.10 रेट वाली और 300 यूनिट्स हो गई two three two point two five rate वाली, यहाँ पे आ गया आपके पास, ठीक है। अब उसके बाद ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल को आपने 350 यूनिट्स क्या की हैं, इशू की हैं। तो इन दोनों में ये बैलेंस था आपके पास, हाई आपने बैलेंस को ऐसे शो करना है इकट्ठा दिखा के, ठीक है। तो पहले आप 2.25 वाली यूज़ करेंगे, that is 300 at the rate of 2.25। हमने 350 करनी है तो 50 इसमें से कर लेंगे 2.10 वाले में से, तो ये आपने कर दिया बैलेंस। ये 400 वाली में देखो 300 वाली तो पूरी एग्जॉस्ट हो गई 2.25 रेट वाली, बाकी 2.10 जो रेट वाली है पर यूनिट उसमें से आपने कितनी यूज़ कर ली, 50 यूज़ कर ली, तो बाकी 350 रह गई at the rate of 2.10। Okay, तो 735, तो आपके पास ये वाली यूनिट्स रह गई हैं, ये आपका क्लोजिंग स्टॉक आ जाएगा। ओके, आई होप आपको HIFO Method अच्छे से क्लियर हुआ होगा। किसी भी पॉइंट में अगर आपको कोई भी डाउट लगता है तो आप लोग पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में, और मैं आपको एडवाइस दूंगी तो आपको पहले वाली वीडियोस ज़रूर देखनी चाहिए। कॉस्ट Accounting की काफ़ी हेल्पफुल हैं आप लोगों के लिए, और भी काफ़ी वीडियोस हैं। और अगर अभी तक आप लोगों ने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है देन डू सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आपको जो है अपकमिंग वीडियोस की टाइमली नोटिफिकेशन मिल सके। Okay, thank you so much, keep learning and keep sharing.